दोस्तों, एक जनवरी 2022 सऊदी अरब की लेटेस्ट अपडेट बता दें आपको। दोस्तों, तीन बड़ी अपडेट हैंगी। सऊदी अरब के प्रवासियों का वीजे एक्सटेंशन को लेकर नया आदेश जारी, जो जहां है वहीं से कराए अपना आवेदन। वहीं दूसरी अपडेट बता दें आपको दोस्तों, सऊदी अरब में अब मास्क लगाना जरूरी कर दिया है। बताया गया है कि चार हज़ार के आसपास करीब मुखालफे हुए हुए हैंगे। वहीं तीसरी अपडेट बता दें आपको दोस्तों, जो कि इंडिया से हैगी। भारत में अब दिल्ली एयरपोर्ट पर जाने वाले यात्रियों को अगर कोरोना पॉजिटिव पाया जाता है तो डायरेक्ट कोविड सेंटर भेजा जाएगा। क्या है पूरी खबर, चलिए बताते हैं आपको आसान भाषा में। वीडियो को बिल्कुल स्किप मत करिएगा। अगर जो भाई नए आए हैं चैनल पे, उन चैनल को लाइक कर ले, सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन दबा के ऑल पे कर ले, जिससे आगे की आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको समय से मिलती रहे। तो चलिए बढ़ते हैं अपनी पहली अपडेट की तरफ। Saudi general director of passport Jawazat ने बताया है कि नेशनल इंफॉर्मेशन सेंटर के साथ मिलकर प्रवासियों के वीज़ा एक्सटेंशन का काम जारी है। वीज़ा एक्सटेंशन की प्रक्रिया ऑटोमेटिक है, यानी कि इसके आवेदन के लिए किसी को कहीं जाने की ज़रूरत नहीं है। नेशनल इंफॉर्मेशन सेंटर की मदद से अपने आप हो जाएगा। ट्वीट के माध्यम से सऊदी जवाज़ात ने इस बात की जानकारी दी है। बताते चले कि सऊदी सरकार के आदेश पर सत्रह प्रतिबंधित देशों के लिए प्रवासियों का इकामा, एग्जिट, री एंट्री और विजिट वीजे को इकतीस जनवरी 2022 तक बढ़ा दिया गया है। वहीं चलिए बढ़ते हैं अपनी दूसरी अपडेट की तरफ। बता दें आपको, गुरुवार को सऊदी में कोरोना वायरस से जुड़े नियमों के उल्लंघन में चार हज़ार एक सौ उनसठ उल्लंघनकर्ताओं को दर्ज किया गया है। बताते चले कि रियाद में चौदह सौ चार उल्लंघन हुए हैंगे, मदीना में पाँच सौ तीस, मक्का में चार सौ नब्बे और ईस्टर्न में चार सौ तिरसठ उल्लंघन दर्ज किए गए हैं। अतिरिक्त मंत्रालय ने सभी से नियमों के पालन की करने की अपील की गई है। मक्का और मदीना में भी सामाजिक दूरी को अनिवार्य कर दिया गया है। मास्क नहीं लगाने पर एक हज़ार रियाल मुखालफा होगा और वही अगर दोहराया जाता है, यानी कि अगर दूसरा बंदा फिर से वही पकड़ा जाता है तो दस हजार रियाल तक के जुर्माना लगाया जाएगा। वहीं चलिए बढ़ते हैं दोस्तों अपनी तीसरी अपडेट की तरफ, जो कि इंडिया से है। बता दें आपको, इंडिया एयरपोर्ट पर कोरोना संक्रमित पाए जाने पर जाना होगा कोविड केयर सेंटर। अब तक का दो सौ तिरसठ संक्रमित मिले। दिल्ली सरकार ने आदेश जारी करते हुए यह कहा है कि इंदिरा गांधी इंटरनेशनल एयरपोर्ट पर आने वाले यात्रियों जो भी कोरोना संक्रमित पाए जा रहे हैं उन्हें अलग रखने की व्यवस्था की जाएगी। जो भी लोग आरटीपीसीआर टेस्ट के बाद कोरोना संक्रमित पाए जाते हैं उन्हें पेड या मुफ्त कोविड केयर सेंटर भेजा जाएगा। दिल्ली शहर में गुरुवार को ओमिक्रॉन वेरिएंट के पच्चीस नए मामले दर्ज किए गए हैं, जो कि कुल मिलाकर अब दो सौ तिरसठ हो चुके हैं। अगर कोई नियमों का उल्लंघन करता है तो वह सजा का हकदार होगा। दोस्तों ये थी तीन कुछ बड़ी अपडेट आज की। दोस्तों मेरे चैनल पर बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। अगर अभी तक मेरे चैनल को लाइक सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को लाइक सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन दबा के ऑल पे कर दिए, जिससे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको समय से मिल सके। दोस्तों एकदम फ्री है, उसमें कोई पैसा नहीं लगता है, लेकिन हमारी हौसला अफजाई ज़रूर हो जाता है।